Everyone and welcome to Infinity Learn by Shri Chaitanya. तो बच्चे आज के सेशन में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे आपकी क्लास 11th में ह्यूमन फिजियोलॉजी का एक chapter that is the excretory product and their elimination, right. बच्चा हमने आपको कई बार बोला है कि आपका जो क्लास 11th में ह्यूमन फिजियोलॉजी का यूनिट है ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस यूनिट से ऑलमोस्ट आपका 20 टू 25% पेपर बनता है। तो आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी की यूनिट बहुत अच्छे से तैयार करनी है और कुछ चैप्टर पे तो बहुत ज्यादा फोकस करना है। इस साल आपके पास बस प्लस पॉइंट ये है कि डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन आपके पास नहीं है, तो कुछ चैप्टर कम हो गए हैं। अब आप अच्छे से अपने चैप्टर पे फोकस कर सकते हैं, राइट। ओके, सो, uh, हाय बच्चा, गुड मॉर्निंग मानसी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। सेशन स्टार्ट करने से पहले बच्चा सब अपने पास अपनी एनसीईआरटी बुक लेके बैठेंगे। बेसिकली हम जो आपके साथ आज सेशन में वन शॉट डिस्कस करेंगे, हम with the help of previous year questions आपके साथ वन शॉट को डिस्कस करेंगे ताकि आपको एनसीईआरटी के भी पेज याद रहे, आपको एनसीईआरटी के भी कॉन्सेप्ट काफी अच्छे से तैयार रहे, राइट। ओके, हाय अर्चना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। तो पहला क्वेश्चन बच्चा आपका NEET 2023 का आपका यहाँ पे क्वेश्चन था और कैसा क्वेश्चन था? एजर्शन रीजन क्वेश्चन था। ये तो बेटा आप सबको पता होगा कि नीट का पैटर्न चेंज हुआ है, ए आर स्टेटमेंट वाइज ये सारे आपके नीट के पैटर्न में ऐड हुए हैं, राइट। तो आपका NEET 2023 में ये ए आर टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था excretory product and their elimination chapter से। हाय दयाराम। तो आपका यहाँ पे क्वेश्चन क्या था बेटा, एजर्शन में आपको क्या कहा कि nephrons are of two type, cortical and juxtamedullary based on their relative position in cortex and medulla. Reason आपने यहाँ पे क्या दिया था कि juxtamedullary nephron have short loop of Henle whereas cortical nephron have longer loop of Henle. Question में क्या कहा गया बेटा? गुड मॉर्निंग बच्चा। आपको क्वेश्चन में क्या पूछा गया एजर्शन में कि आपके जो नेफ्रॉन्स है वो आपके दो तरीके के नेफ्रॉन होंगे, cortical nephron and juxtamedullary nephron. And आपने रीजन में यहाँ पे क्या कहा कि आपका जो जक्स्टामेडुलरी नेफ्रॉन होगा, यहाँ पे जो आपका लूप ऑफ हेनले होगा वो क्या होगा, आपका शॉर्ट होगा as compare to the cortical nephron. तो क्या हम इसका आंसर बता सकते हैं कि यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? क्या हम अपना करेक्ट आंसर यहाँ पे बता सकते हैं कि क्या होना चाहिए? एक बार चलिए आप अपना आंसर बताइए, उसके बाद हम इसके कॉन्सेप्ट को आपके साथ डिस्कस करेंगे। एक बार आप आंसर सोचिए इसका कि आंसर क्या करेक्ट होना चाहिए।
ओके, मतलब हमें ए आर टाइप के क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है, हमें ए आर टाइप के क्वेश्चंस में थोड़ा सा अभी इश्यू है, राइट। तो बेटा यहाँ पे अगर हम बात करें, ये बेसिकली आपकी एनसीईआरटी पे डायरेक्ट लाइन पे बेस्ड अपॉन क्वेश्चन है। अगर आप अपने करेक्ट आंसर की बात करो, हाय गीतांजलि, अगर आप अपने करेक्ट आंसर की बात करो तो वो क्या होगा आपका यहाँ पे, B will be your correct answer, right. आप बेटा अपनी एनसीईआरटी में पेज नंबर 293 को अगर आप देखो तो यहाँ पे बच्चा आपका मेंशन किया हुआ है कि आपका क्या होता है, बेसिकली दो तरीके के नेफ्रॉन्स आपके प्रेजेंट होते हैं। एक है आपका कॉर्टिकल नेफ्रॉन और दूसरा आपका क्या है बच्चा, जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन। दोनों ही नेफ्रॉन आपकी एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, इसीलिए हम पेज नंबर के साथ भी डिस्कस कर रहे हैं कि ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े हमें, राइट। अगर आप कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स की बात करो तो ये ज्यादा अबेंडेंट होते हैं, सबसे ज्यादा जो आपके नेफ्रॉन्स होंगे वो कौन से होंगे, कॉर्टिकल नेफ्रॉन होंगे। कितने होते हैं बच्चा, ये आपके ऑलमोस्ट 85% होते हैं, राइट। और अगर आप जक्स्टा मेडुलरी की बात करो तो ये आपके कम प्रेजेंट होते हैं, ऑलमोस्ट ये कितने प्रेजेंट होते हैं आपके यहाँ पे 15% प्रेजेंट होते हैं। तो जो आपका जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन है उसमें जो लूप ऑफ हेनले है वो क्या होगा आपका, लॉन्ग होगा, वो आपका मेडुला में डीप डाउन होगा ताकि वो क्या कर सके, कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन को प्रोड्यूस कर सके, राइट। इसका काम क्या है, कॉन्सेंट्रेशन यूरिन को प्रोड्यूस करना, राइट। तो यहाँ पे बच्चा हमने क्या बोला, मानसी एंड गीतांजलि ने कहा है कि आपका बी करेक्ट आंसर है। तो आपने क्या कहा, नेफ्रॉन दो तरीके के हैं, बिल्कुल सही है, कॉर्टिकल एंड जक्स्टा मेडुलरी है। और रीजन में आपने क्या कहा कि जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन में क्या होगा आपका, यहाँ पे आपने क्या कहा कि आपके जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन में क्या प्रेजेंट होंगे, शॉर्ट लूप ऑफ हेनले होंगे, बिल्कुल रॉन्ग है, राइट। जक्स्टा मेडुलरी में तो क्या प्रेजेंट होता है, लॉन्ग लूप ऑफ हेनले होता है, जबकि कॉर्टिकल में क्या प्रेजेंट होता है, शॉर्ट लूप ऑफ हेनले आपका प्रेजेंट होता है। तो यहाँ एजर्शन तो करेक्ट था बच्चा, बट रीजन क्या था आपका, इनकरेक्ट था। तो आपका आंसर क्या होगा यहाँ पे, B will be your correct answer, right. Good morning Mahesh. एक और चीज बेटा ध्यान रखना, जनरली जब भी आप ए आर टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करते होंगे तो आपने ए आर टाइप में क्या देखा होगा कि आपके ऑप्शंस क्या होते हैं कि ए आपका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, बी आपका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, बट ऑप्शन कभी इंटरचेंज हो सकते हैं। तो उसमें ना ऐसा मत कर देना कि बस तुक्के में जाके वहां पे मतलब अपना वहां पे सीधे बी मार्क करके आ रहे हो, ए मार्क करके आ रहे हो। क्वेश्चन को एक बार प्रॉपरली रीड आउट कर लेना, ठीक है, क्वेश्चन एक बार अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। चलिए now next question पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगेन बेटा NEET 2023 का क्वेश्चन था। NEET 2023 में इस चैप्टर से आपके दो क्वेश्चंस पूछे गए थे। क्या क्वेश्चन है आपका बेटा यहाँ पे, आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। आपको क्या पूछा गया है, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। पहला आपने क्या कहा, an excessive loss of body fluid from the body, uh, switches off the osmoreceptor.
सेकेंड आपने कहा ADH facilitate water reabsorption to prevent diuresis. Third आपने कहा एएनएफ कॉज वैसोडाइलेशन। थर्ड आपने, फोर्थ आपने कहा ADH causes increase in blood pressure. And next आपने कहा कि ADH is responsible for decrease in the GFR। तो आपको यहाँ पे क्या बताने हैं बेटा, आपके करेक्ट स्टेटमेंट बताने हैं। और ये भी जो पूरा क्वेश्चन था बेटा, ये आपकी एनसीईआरटी से पूछा गया था। ये भी पूरे क्वेश्चंस की लाइन आपकी कहाँ से आई थी, एनसीईआरटी से आई थी। तो फर्स्ट आपने क्या कहा बेटा, पहले आप बताइए कि आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। चलिए पहले आप बताइए कि आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। यहाँ पे बेटा आपने क्या कहा है, गीतांजलि के लिए बी करेक्ट है, ओके, हाई टी टू, ठीक है। आपने क्या कहा बेटा आपका, ओके आपके लिए भी बी करेक्ट है और मानसी के लिए भी बी करेक्ट है। महेश ने सी को मार्क किया है। चलिए आपने पहले स्टेटमेंट में क्या कहा कि आपका जो excessive loss of body fluid होगा वो क्या करेगा, आपका स्विच ऑफ कर देगा ऑस्मो रिसेप्टर को। तो बेटा ये जो लाइन है, ओके दयाराम के लिए बी है और साई के लिए भी बी है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें, चलिए एक बार पहले क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं आपके साथ। आपने क्या कहा बेटा, आपकी एनसीईआरटी ने डायरेक्ट लाइन आपकी यहाँ पे कही है कि अगर आपका एक्सेसिव लॉस ऑफ फ्लूइड होगा फ्रॉम the body तो ये क्या करेगा, it will activate the osmoreceptor. वो क्या करता है आपका, एक्टिवेट करता है ऑस्मो रिसेप्टर को, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में एंटी डायूरेटिक हार्मोन रिलीज होता है एंड वाटर का रीएब्जॉर्प्शन होता है, राइट। अब अगर आप अपने क्वेश्चन को देखो, आपने क्या कहा कि जब आपकी बॉडी से एक्सेसिव लॉस ऑफ फ्लूइड हो रहा है तो आपने क्या कहा कि ये क्या करेगा, स्विच ऑफ करेगा ऑस्मो रिसेप्टर को। ये तो बच्चा कब होगा, आपका जो स्विच ऑफ है वो कब होगा, जब आपकी बॉडी में जो बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम है वो आपका इंक्रीज हो जाएगा, तब आपके ऑस्मो रिसेप्टर स्विच ऑफ होंगे ताकि एडीएच हार्मोन का रिलीज डिक्रीज हो सके एंड वाटर रीएब्जॉर्प्शन भी डिक्रीज हो सके, आप ज्यादा वाटर को यूरिन में पास आउट कर सको, राइट। तो पहला स्टेटमेंट तो क्या हो गया बच्चा आपका यहाँ पे इनकरेक्ट हो गया। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, इनकरेक्ट है, इसीलिए हमने कहा था बेटा एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन से क्वेश्चन पूछा गया है। सेकेंड आपने कहा ADH facilitate water reabsorption to prevent the diuresis, बिल्कुल सही है कि एडीएच का काम क्या है, वो वाटर रीएब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करता है from your DCT and the collecting tubule, ताकि हम कम वाटर को बाहर निकाल सके, राइट। तो बी आपका बिल्कुल करेक्ट है। थर्ड आपने कहा कि जो आपका एएनएफ है that is your atrial natriuretic factor, जो कहां से रिलीज होता है, हमारे राइट एट्रियम से रिलीज होता है आपने कहा कि ये क्या करेगा, आपका वैसोडाइलेशन करेगा, आपकी ब्लड वेसल्स के डायामीटर को क्या कर देगा, इंक्रीज कर देगा। तो बेटा अगर आप अपने एएनएफ को देखो तो आपकी एनसीईआरटी ने सीधी सीधी लाइन लिखी है कि एएनएफ क्या करता है, आपका वैसोडाइलेशन करता है। ये क्या करता है, आपकी जो ब्लड वेसल्स है उनके डायामीटर को क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है, राइट। तो ये भी आपका क्या है, करेक्ट है। थर्ड, फोर्थ आपने कहा कि ADH causes increase in the blood pressure. आपने क्या कहा कि जो आपका एंटी डायूरेटिक हार्मोन है वो क्या करेगा, ब्लड प्रेशर को इंक्रीज कर देगा। तो ये भी सही है ना बच्चा, अगर ये आपके बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम को इंक्रीज कर रहा है तो ये क्या करेगा, ब्लड प्रेशर को भी इंक्रीज करेगा, तो ये भी बिल्कुल सही है। एंड फिफ्थ आपने कहा कि जो एडीएच है वो क्या करता है, जीएफआर को डिक्रीज करता है, जबकि ये बिल्कुल अपोजिट काम करता है। ये तो क्या करेगा, आपकी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को इंक्रीज कर देगा। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, A will be your correct answer. तो क्वेश्चन को बच्चा हमें प्रॉपरली पढ़ना है, हमें क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है, ठीक है, देन उसके बाद आंसर करना है। और ये बेटा आपका NEET 2023 का क्वेश्चन था, अभी सबसे लेटेस्ट क्वेश्चन आपका ये है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस पे थोड़ा सा हमें ध्यान देना है। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। आपका NEET 2022 का क्वेश्चन है, क्या पूछा गया है, बहुत इजी सा क्वेश्चन पूछा गया है कि nitrogenous waste is excreted in the form of the pellet और पेस्ट बाय। आपने क्या बोला कि आपका जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो आपका पेस्ट या पैलेट की फॉर्म में एक्सक्रीट हो सकता है, किस में होगा, आपका ऑर्निथोराइकस में होगा, आपका सेलामेंड्रा में होगा, आपका हिप्पोकैम्पस में होगा या फिर पैवो में होगा। तो ये भी आपके एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, ये पूरा कॉन्सेप्ट भी एनसीईआरटी में मेंशन्ड है। बस आपको क्या याद रखने हैं, एनिमल किंगडम के साइंटिफिक नेम्स भी याद रखने हैं एनिमल्स के। अगर साइंटिफिक नेम्स भी याद होंगे तो आप ऐसे क्वेश्चंस को भी बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होना चाहिए? ओके, दयाराम ने अपना आंसर दिया है कि आपका यहाँ पे डी करेक्ट आंसर होगा। ओके, और किसी का कोई और आंसर है? ओके, गीतांजलि के लिए ए करेक्ट है, ठीक है। ओके, हमें लगता है हमने एनिमल किंगडम में साइंटिफिक नेम्स पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया, राइट। हमने साइंटिफिक नेम्स पे ज्यादा फोकस नहीं किया। आपने ऑर्निथोराइंकस क्या है बेटा, दैट इज द, uh, प्लेटिपस है ना। आप किसकी बात कर रहे हो, प्लेटिपस की बात कर रहे हो, जो किसका एग्जाम्पल है, एग लेइंग मैमल का एग्जाम्पल है, राइट। सेलामेंड्रा, दैट मींस आप किसकी बात कर रहे हो, this is the example for the amphibians, right. Salamander किसका एग्जाम्पल है, एम्फीबिया का एग्जाम्पल है। थर्ड आपने बोला हिप्पोकैम्पस, हिप्पोकैम्पस क्या है बेटा, सी हॉर्स, राइट। किसका एग्जाम्पल है, फिशेस का एग्जाम्पल है।
एंड अगर आप अपने फोर्थ uh, एग्जाम्पल की बात करो, फोर्थ ऑप्शन की बात करो, पैवो, राइट? पैवो किसका आपका साइंटिफिक नेम है? पिकॉक का साइंटिफिक नेम है। किसको बिलोंग करता है? बर्ड्स को बिलोंग करता है। तो बेटा अगर आप यहाँ पे पैलेट की बात करो तो पैलेट किसमें निकलता है? यूरिक एसिड आपका निकलता है as a form of pellet और द पेस्ट। तो आपका यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? आपकी बच्चा एनसीईआरटी ने डायरेक्ट आपका स्टेटमेंट दिया है कि आपका यहाँ पे क्या होगा, जो आपके रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, लैंड स्नेल्स हैं और इंसेक्ट्स हैं, ये क्या करते हैं? excretion करते हैं। किसका excretion करते हैं? यूरिक एसिड का excretion करते हैं। किसकी फॉर्म में करते हैं? पैलेट और पेस्ट की फॉर्म में करते हैं। तो यहाँ पे बेटा आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा अब? D will be your correct answer. Yes, Vishal, Mansi and Dayaram, क्या होगा बेटा आपका यहाँ पे अब? डी आपका करेक्ट आंसर होगा, that is the पैवो। ठीक है, तो आपको बच्चा देखो एनसीईआरटी में हर एक लाइन से क्वेश्चन आ सकता है, हर एक कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आ सकता है। तो एनसीईआरटी को तो बेटा हमें बहुत अच्छे से गो थ्रू करना है, है ना। आपका जो प्लेटिपस है वो तो आपका क्या एक्सक्रीट आउट करेगा? urea करेगा। आपका जो एम्फीबिया है वो क्या करता है? आपका या तो urea करता है या फिर अमोनिया करता है। फिश की अगर आप बात करो तो अमोनिया एक्सक्रीट आउट करेगा, और अगर आप बर्ड्स की बात करो तो वो क्या एक्सक्रीट आउट करता है? यूरिक एसिड करता है, राइट। तो आपका यहाँ पे क्या होगा? Fourth will be your correct answer. Yes, fourth वालों के प्लस फोर मार्क्स। चलिए now next question पे बढ़ते हैं। अगेन ये आपका किसका क्वेश्चन है बेटा? अब NEET 2020 का क्वेश्चन है। हमने आपको पहले ही बोला था बेटा कि आपकी जो ह्यूमन फिजियोलॉजी की यूनिट है, ह्यूमन फिजियोलॉजी की यूनिट काफी इंपॉर्टेंट है, किसी भी चैप्टर से आपके पास क्वेश्चन आ सकते हैं। अब 23 एंड 22 में आपके पास इस चैप्टर से दो दो क्वेश्चन पूछे गए थे, 21 में कोई क्वेश्चन नहीं आया। अब आपके पास किसमें आया है? 2020 में आया। तो आपको हर एक यूनिट, हर एक चैप्टर को बहुत अच्छे से तैयार करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है बेटा? The increase in osmolarity from outer to inner medullary interstitium is maintained due to the question किससे रिलेटेड है बेटा आपका यहाँ पे कि जो आपकी ऑस्मोलैरिटी होती है कहाँ से कहाँ पे, आपके आउटर से इनर मेडुलरी रीजन में, वो किसकी वजह से मेंटेन होगी? पहला आपने बोला क्लोज प्रॉक्सिमिटी होगी between Henle's loop and vasa recta. Second आपने बोला कि काउंटर करंट मैकेनिज्म की हेल्प से होगी। थर्ड आपने बोला सेलेक्टिव सिक्रीशन होगा आपके बाइकार्बोनेट आयन का एंड हाइड्रोजन आयन का in your PCT. And fourth आपने बोला higher blood pressure in the glomerular capillaries. तो यहाँ पे विशाल एंड मानसी ने बताया है कि आपका डी करेक्ट आंसर है। तो एक बार बच्चा आप सबको पता होगा कि आपका जो काउंटर करंट मैकेनिज्म है, राइट, ओके, दयाराम के लिए थर्ड करेक्ट है और गीतांजलि के लिए भी फोर्थ करेक्ट है।
अगर आप बेटा अपने काउंटर करंट मैकेनिज्म की बात करो तो काउंटर करंट मैकेनिज्म का काम क्या है, वो क्या करता है, हाइपरटोनिक यूरिन का प्रोडक्शन करता है, राइट। उसका मेजर काम क्या है कि वो आपकी यूरिन को क्या करेगा, हाइपरटोनिक बनाएगा, उसमें कॉन्सेंट्रेशन सॉल्यूट का इंक्रीज कर देगा। तो ये क्वेश्चन पूरा उस पर बेस्ड अपॉन क्वेश्चन है। अब बच्चा अगर आप अपनी एनसीईआरटी की लाइन को यहाँ पे देखो, आपकी एनसीईआरटी में पेज नंबर 296 पे आपकी डायरेक्ट लाइन गिवन है कि जो आपकी प्रॉक्सिमिटी होती है between the Henle's loop and the vasa recta as well as counter current mechanism in them help in maintaining and increasing osmolarity towards the inner medullary interstitium to the, uh, to your inner medulla. तो ये बच्चा आपका पूरा एनसीईआरटी की लाइन से क्वेश्चन उठ के आया था। ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया, बस थोड़ा सा डेटा आपका यहाँ पे चेंज कर दिया, बट बाकी इन्होंने एज इट इज रखा, पूरा क्वेश्चन आपका उससे उठ के आया है। तो इसका काम क्या है, आपका जो काउंटर करंट मैकेनिज्म है, आपने पढ़ा होगा loop of Henle and vasa recta वहां पे आपकी इन्वॉल्व होती है और दोनों क्या करती है, आपके यूरिन को हाइपरटोनिक बनाती है, वहां पे कंसंट्रेशन ऑफ यूरिन को इंक्रीज कर देती है, राइट। तो यहाँ पे आपका क्या होगा बेटा, आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, fourth will be your correct answer. पहला आपका क्लोज प्रॉक्सिमिटी होगी between Henle's loop and vasa recta. Second आपका क्या होगा यहाँ पे, काउंटर करंट मैकेनिज्म होगा। इसकी वजह से क्या होती है, हमारी जो ऑस्मोलैरिटी है वो क्या करती है, इंक्रीज करती है, ठीक है। तो अब से इस कॉन्सेप्ट को याद रखना। देखो अभी तक आपने जितने क्वेश्चन सॉल्व किए डायरेक्ट आपकी एनसीईआरटी की लाइन पे क्वेश्चन आए हुए हैं, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, काउंटर करंट मैकेनिज्म मतलब आप किसकी बात कर रहे हो, वासा रेक्टा हेनलेस लूप की, एज वेल एज आप वहां पे क्या कर रहे हो, NaCl and urea का एक्सचेंज कर रहे हो, right. Yes, plus 4 marks, okay. चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि हमसे क्या पूछा गया है। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन बेटा NEET 2020 का क्वेश्चन है, आपको क्या बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। क्या बोला है, फर्स्ट स्टेटमेंट आपको दिया कि atrial natriuretic factor increases the blood pressure. Second आपने बोला angiotensin 2 is a powerful vasodilator. Third आपने बोला counter current pattern of blood flow is not observed in the vasa recta. And fourth आपने बोला reduction in GFR activate JG cell to release the renin. तो यहाँ पे बच्चा हमारा आंसर क्या होना चाहिए, आपको करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे बताना है, राइट।
तो यहाँ पे क्या होना चाहिए? ओके, विशाल ने आंसर दिया है डी ऑप्शन को, मानसी ने भी करेक्ट बताया है डी ऑप्शन को। ओके ओके, दयाराम के लिए भी डी करेक्ट है, for Gitanjali also D is correct. Okay hi बेटा, ठीक है। तो चलिए एक बार हम अपनी एनसीईआरटी को इस क्वेश्चन के लिए पढ़ते हैं कि हमारी एनसीईआरटी इस क्वेश्चन के लिए क्या बोलती है। करेक्ट, तो बच्चा आपका डी आंसर ही होगा। अगर आप अपने यहाँ पे स्टेटमेंट्स को देखो तो बेटा आपका यहाँ पे पेज नंबर 297 पे आपका पूरा जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है उसमें आपके हार्मोन्स का रोल बताया गया है, राइट। तो आपने क्या कहा बेटा आपका यहाँ पे कि आपका जो एएनएफ है, एएनएफ तो आपका किसकी तरह वर्क करता है, it will work as a vasodilator. ये क्या करेगा, जो आपकी ब्लड वेसल्स है इनके डायामीटर को इंक्रीज कर देगा। कहाँ से रिलीज होता है, राइट एट्रियम ऑफ हार्ट से आपका रिलीज होता है, राइट। एंड ये आपका क्या कर रहा है, वैसोडाइलेशन कर रहा है, डायामीटर ऑफ ब्लड वेसल्स को इंक्रीज कर रहा है। सो that means ये क्या करेगा, ब्लड प्रेशर को डिक्रीज कर देगा, क्योंकि आपने पढ़ा होगा जितना नैरो ल्यूमन होगा उतना ज्यादा ब्लड प्रेशर होगा। तो यहाँ पे ये तो आपका रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। इसके अलावा बेटा आपने क्या कहा कि आपका जो एंजियोटेंसिन 2 है, राइट, आपने जो अभी सेकंड स्टेटमेंट की बात की थी एंजियोटेंसिन 2, ये किसकी तरह बिहेव करता है बेटा आपका यहाँ पे, it will act as the vasoconstrictor. ये किसकी तरह एक्ट करेगा, वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर की तरह। क्या करेगा, आपके ब्लड वेसल्स के डायामीटर को डिक्रीज कर देगा, जिसकी वजह से आपका जो ब्लड प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। एज वेल एज जो आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट है वो भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, राइट। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, बेसिकली आपका एंजियोटेंसिन के लिए हो गया, एज वेल एज आपके, अ, यहाँ पे एएनएफ के लिए हो गया। तीसरा स्टेटमेंट आपका किससे रिलेटेड था, रेनिन से रिलेटेड था। आपने क्या बोला बेटा कि जब आपका जो ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर है अगर ये आपका डिक्रीज होता है तो ये किसको आपका एक्टिवेट करता है, जेजी सेल्स को आपका एक्टिवेट करता है टू रिलीज द रेनिन, जो किसको कन्वर्ट करती है, एंजियोटेंसिनोजन को कन्वर्ट कर देगी एंजियोटेंसिन 1 में एंड देन एंजियोटेंसिन 2 में। तो एक चीज याद रखना बेटा, यहाँ से भी आपको घुमा के क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जो आपकी ये लाइन दी हुई है ना यहाँ पे, इस लाइन से भी आपको बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हमेशा याद रखना बच्चा कि आपका जो रेनिन है वो क्या करता है, एंजियोटेंसिन 2 को किसमें कन्वर्ट कर देता है, एंजियोटेंसिन 1 में करता है। उसका केवल काम क्या है, एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन 1 में कन्वर्ट करना। वो एंजियोटेंसिन 1 को एंजियोटेंसिन 2 में नहीं करेगा। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देन यहाँ पे D will be your correct answer कि आपका अगर जीएफआर डिक्रीज हो रहा है तो वो आपके जेजी सेल को एक्टिवेट करेगा to release the renin, right. ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बाकी सारे क्या आपके यहाँ पे रॉन्ग ऑप्शन है, ठीक है। तो यस डी, जिन्होंने डी मार्क किया है उनके प्लस फोर मार्क्स, ठीक है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया बेटा आपको यहाँ पे? अगेन देखो NEET 2020 का क्वेश्चन है, कितनी बार आया है? तीसरी बार आपका NEET 2020 में क्वेश्चन पूछा गया इस चैप्टर से। तो क्या बोला है, which of the following would help in the prevention of the diuresis. क्या क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा आपका यहाँ पे डायूरेसिस में हेल्प करेगा, प्रिवेंशन में हेल्प करेगा। तो फर्स्ट आपने बोला reabsorption of sodium ion and the water from the renal tubule due to aldosterone. Second आपने कहा atrial natriuretic factor causes vasoconstriction. Third आपने बोला decrease in secretion of renin by JG cells. And fourth आपने बोला more water reabsorption due to the under secretion of ADH. तो यहाँ पे विशाल ने ए करेक्ट मार्क किया है, गीतांजलि मानसी के लिए ए करेक्ट है और फरीश के लिए डी करेक्ट आंसर है। ओके, दयाराम के लिए भी डी करेक्ट आंसर है। तो बेटा देखो, अगर आप पेपर को एनालाइज करो, अभी तक आपने जितने क्वेश्चन सॉल्व किए तो कहीं ना कहीं आपके कुछ कॉन्सेप्ट तो बार बार रिपीट हुए ना, काउंटर करंट मैकेनिज्म बार बार रिपीट हुआ, एज वेल एज जो आपका हार्मोन का रेगुलेशन है, इससे क्वेश्चन आपके कई बार रिपीट हो रहे हैं। तो इन सारे कॉन्सेप्ट को ना याद रखो, इसीलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपके साथ सॉल्व करवाए जाते हैं ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियरिटी ज्यादा अच्छे से रहे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे अगर हम अपने पहले करेक्ट आंसर की बात करें तो वो क्या होगा बेटा, आपका ए करेक्ट आंसर होगा। कैसे होगा, एक बार चलिए एनसीईआरटी को पढ़ते हैं इसके लिए। तो बेटा अगर आप अपनी एनसीईआरटी में पेज नंबर 297 को देखो, देखो कितना फेवरेट, अ, पेज है एग्जामिनर के लिए पेज नंबर 297, कितनी बार क्वेश्चन इसी पेज से पूछ लिया गया है। तो आपने क्या बोला बेटा आपका यहाँ पे क्वेश्चन में, आपने डायूरेसिस को प्रिवेंट करने की बात करी थी कि डायूरेसिस प्रिवेंट कैसे हो सकता है, राइट। तो आपने क्या कहा कि आपका जो सोडियम आयन एंड वाटर है वो क्या करेगा, आपका रीअब्जॉर्प्शन करवाएगा। कहाँ पे करवाएगा, एल्डोस्टेरोन की हेल्प से। तो अगर आप अपनी एनसीईआरटी को देखो तो बेटा आपका क्या लिखा हुआ है कि जो आपका एल्डोस्टेरोन है ये क्या करता है, आपका रीअब्जॉर्प्शन करवाता है सोडियम आयन का एंड वाटर का from the distal part of the tubule, that means from the DCT, and जिसकी वजह से क्या होगा, आपका इंक्रीज होगा ब्लड प्रेशर का और इंक्रीज हो जाएगी आपकी यहाँ पे जीएफआर की, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो आपका यहाँ पे क्या होगा बेटा, आपका A will be your correct answer. अगर आपका वाटर बाहर कम एक्सक्रीट आउट हो रहा है तो that means diuresis को आप प्रिवेंट कर रहे हो ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए करेक्ट हो जाएगा। कुछ स्टूडेंट्स ने यहाँ पे डी मार्क किया था। डी में क्या कहा बेटा आपने, more water reabsorption due to the under secretion of ADH. Under secretion का मतलब क्या है, हाइपोसिक्रीशन ऑफ एडीएच। आपने कहा कि एंटी डायूरेटिक हार्मोन कम रिलीज हो रहा है जिसकी वजह से वाटर रीअब्जॉर्प्शन ज्यादा हो रहा है। तो ये थोड़ा सा बेटा, थोड़ा सा कभी क्या होता है आपका छोटे छोटे वर्ड्स भी ना क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। यहाँ पे आपने किसकी टर्म की बात की है? अंडर सिक्रेशन की बात की है। That means ADH hyposecretion हो रहा है, इसीलिए आपका ये क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। तो A will be your correct answer और ए वालों के यस प्लस फोर मार्क्स, ठीक है। तो ये आपका NEET 2020 में थर्ड क्वेश्चन था इस चैप्टर का। चलिए नाउ नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नाउ NEET 2019 में आपका क्वेश्चन पूछा गया और कैसा क्वेश्चन पूछा गया आपका? मैच द कॉलम पूछा गया। तो आपको यहाँ पे क्या किया वर्ड्स दिए हैं, पोडोसाइट दिया है, प्रोटोनेफ्रीडिया दिया है, नेफ्रीडिया दिया है एंड रेनल कैलकुलाई दिया है। तो यहाँ पे बेटा क्या दिया आपको, एक तो आपके excretory organs दिए और इसके अलावा क्या दिया आपके एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर और डिसऑर्डर से क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पे क्या आंसर करेक्ट होना चाहिए? चलिए पहले आप अपना करेक्ट आंसर बताइए कि यहाँ पे क्या करेक्ट होना चाहिए। जल्दी के चक्कर में अच्छा रॉन्ग मत मार्क कर देना, ठीक है, जल्दी जल्दी के चक्कर में रॉन्ग मत मार्क कर देना क्वेश्चन को। ओके, विशाल ने आंसर किया है कि सी आपका करेक्ट आंसर है। ओके ओके, गीतांजलि के लिए बी करेक्ट है, ठीक है। और किसी के लिए कोई और आंसर करेक्ट है? चलिए एक बार क्वेश्चन को आपके साथ डिस्कस करते हैं, इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं। पोडोसाइट्स की अगर आप बात करो, ओके दयाराम के लिए और मानसी के लिए सी करेक्ट है। ओके पोडोसाइट्स की अगर आप बात करो बेटा, तो पोडोसाइट्स किसमें प्रेजेंट होते हैं? हमारा जो बाउमेंस कैप्सूल है उसमें आपको क्या मिलते हैं? फिल्ट्रेशन पोर्स मिलते हैं, पोडोसाइट्स मिलते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा आपका फिल्ट्रेशन होगा, राइट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पोडोसाइट मीन्स आपका क्या है, फिल्ट्रेशन स्लिट्स है। सेकेंड आपने बोला प्रोटोनेफ्रीडिया। प्रोटोनेफ्रीडिया किसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन है बेटा? एक तो प्रोटोनेफ्रीडिया आपका एक्सक्रीटरी ऑर्गन है आपके प्लेटी हेलमिन्थीस का। इसके अलावा अगर आप कॉर्डेट्स में बात करो तो ये किसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन है? आपके एम्फीऑक्सस का, साइक आपके किसका है? आपके एम्फीऑक्सस का, सेफेलोकॉर्डेट्स का, राइट। नेक्स्ट आपने बोला नेफ्रीडिया। नेफ्रीडिया किसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन होगा बेटा? आपके एनालिडा का होगा। एंड फोर्थ आपने बोला रेनल कैलकुलाई, ये क्या है आपका डिसऑर्डर है, ये आपका स्टोन है, आप इसको किडनी स्टोन भी बोलते हो, जहां पे क्या प्रेजेंट होंगे आपके क्रिस्टलाइज्ड ऑक्सलेट्स प्रेजेंट होंगे हमारी किडनी में, राइट। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? C will be your correct answer, right. यहाँ पे क्या होगा आपका सी करेक्ट आंसर होगा।
और ये चीज बेटा हमारी एनसीईआरटी ने भी मेंशन की है, आपके जो डिफरेंट एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, जब आप एनसीईआरटी स्टार्ट करते हो इस चैप्टर के लिए तो वहां पे आपके सारे excretory organs आपके साथ मेंशन किए हुए हैं, राइट। आपका क्या क्या दिया है, आपके जो सिफेलोकॉर्डेट्स है, एम्फिऑक्सस है, वहां पे क्या प्रेजेंट होगा, प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होगा। आपके जो बेटा प्लेटी हेलमिन्थीज है वहां पे भी क्या मिलेगा, प्रोटोनेफ्रीडिया मिलेगा। अगर आप अपने अर्थवॉर्म्स एनालिड्स की बात करो तो वहां आपको क्या मिलेगा, नेफ्रीडिया मिलेगा। तो बेटा एनसीईआरटी का ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग का टॉपिक छोड़ देना है, वहां से भी आप कई बार क्वेश्चंस पाओगे एग्जाम में, ठीक है। तो हर एक चीज को अच्छे से रीड करना है हमें। यस, सी वालों के यहाँ पे देन प्लस फोर मार्क्स। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका NEET 2019 में पूछा गया था और अगेन कैसा क्वेश्चन है आपका, match the column type question है। किससे रिलेटेड क्वेश्चन है बेटा ये, आपके जो नेफ्रॉन्स है, नेफ्रॉन के पार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है कि आपका जो, अ, रीएब्जॉर्प्शन होगा वहां पे किस तरीके का रीएब्जॉर्प्शन प्रेजेंट होगा। तो क्या क्या दिया आपको, descending limb of Henle loop दिया है, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल दिया है, ascending limb of loop of Henle दिया है और इसके अलावा डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल दिया है। तो बेटा आपने यूरिन फॉर्मेशन के मैकेनिज्म पढ़े होंगे, स्टेप्स पढ़े होंगे कि वहां पे तीन मेजर स्टेप्स आती है। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन जहां पे आपका बाउमेंस कैप्सूल एंड ग्लोमेरुलस आता है। सेकेंड आपका आता है सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन जहां पे आपके नेफ्रॉन के सारे पार्ट इन्वॉल्व होते हैं, PCT, DCT, loop of Henle, collecting tubule. And third आता है आपका वहां पे, आपका क्या आता है, ट्यूबुलर सिक्रीशन जहां पे पीसीटी, डीसीटी और कलेक्टिंग ट्यूब्यूल आते हैं, राइट। तो आपको याद रखना है बेटा कौन से पार्ट में किसका रीएब्जॉर्प्शन होता है, कौन सा पार्ट कौन से रीएब्जॉर्प्शन में इन्वॉल्व होता है, ठीक है। तो विशाल के लिए यहाँ पे सेकंड करेक्ट है, ओके बी करेक्ट है यहाँ पे विशाल के लिए। ओके मानसी के लिए भी बी करेक्ट है, गीतांजलि बी, ठीक है, ईशल के लिए भी बी करेक्ट है, ओके दयाराम के लिए भी बी करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चा आपका क्या दिया हुआ है, अगर आप descending limb of loop of Henle की बात करो तो डिसेंडिंग लिम्ब में तो क्या होता है बेटा आपका यहाँ पे वाटर का रीएब्जॉर्प्शन होता है, राइट। प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में क्या होता है आपका यहाँ पे रीएब्जॉर्प्शन होता है आयन का, आपके वाटर का और ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स का। असेंडिंग लिम्ब की अगर आप बात करो तो यहाँ पे आपके केवल सॉल्ट रीएब्जॉर्ब होंगे, और अगर आप डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की बात करो तो यहाँ पे क्या होता है बेटा आपका कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन होता है। ओके प्राची के लिए भी बी करेक्ट है। तो यस बच्चा यहाँ पे बी करेक्ट आंसर होगा। ये आपका पूरा एनसीईआरटी में मेंशन किया हुआ है पेज नंबर 294 में कि आपका जो पीसीटी है वो किस में इन्वॉल्व होती है, सबसे ज्यादा जो रीएब्जॉर्प्शन होता है वो कहाँ होता है आपका पीसीटी में होता है, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में होता है।
100% glucose and amino acid PCT में रीअब्सॉर्ब होते हैं, राइट। इसके अलावा आपका यहाँ पे आयंस का रीअब्सॉर्प्शन भी किसमें होता है? पीसीटी में होता है। 80% जो वाटर है वो कहाँ रीअब्सॉर्ब होता है? पीसीटी में होता है। देन अगर आप हेनलेस लूप की बात करो, डिसेंडिंग लिम्ब में वाटर का होगा, असेंडिंग लिम्ब में आपके आयंस का होगा, NaCl का होगा। फिर आपका आता है डीसीटी, जहां पे आपने बोला है कंडीशनल रीअब्सॉर्प्शन। कंडीशनल रीअब्सॉर्प्शन क्यों बोला है? क्योंकि वो केवल कब होगा? जब आपके एडीएच हार्मोन और एल्डोस्टेरोन हार्मोन होंगे, तभी केवल वो क्या करेगा, आपका रीअब्सॉर्प्शन करवाएगा। और लास्ट आता है आपका कलेक्टिंग ट्यूब्यूल, जहां पे वाटर और urea का आपका रीअब्सॉर्प्शन होता है, राइट। तो आपका यस यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? B will be your correct answer. तो बी वालों के सबके प्लस फोर मार्क्स, ठीक है। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगेन बेटा किसमें पूछा गया है? NEET 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो 2019 में ये कौन से नंबर का क्वेश्चन है? आई थिंक थर्ड या फोर्थ नंबर का आपका क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। तो क्या पूछा है? Which of the following factor is responsible for the formation of concentrated urine. क्या पूछा गया है बेटा आपका यहाँ पे कि कौन सा आपका कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन का फॉर्मेशन करेगा? पहला आपने बोला maintaining hypoosmolarity towards the inner medullary interstitium in the kidney. Second आपने बोला secretion of erythropoietin by the juxtaglomerular complex. Third आपने बोला hydrostatic pressure during the glomerular filtration. And fourth आपने बोला low level of anti diuretic hormone. आपने कहा है बेटा कि कौन सा ऐसा फैक्टर है जो आपकी यूरिन को ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड बनाता है, हाइपरटोनिक यूरिन का प्रोडक्शन करता है। ओके, तो विशाल, गीतांजलि, मानसी, ईशल, ओके, आप सबके लिए ए करेक्ट आंसर है। ओके, तो चलिए अपने करेक्ट आंसर को पहले देख लेते हैं, फिर इसका कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो यस बच्चा, यहाँ पे क्या होगा आपका? A will be your correct answer, right. आपने किसकी बात की है? हाइपरटोनिक यूरिन की बात की है। तो बेटा अगेन अगर आपको पेज नंबर 296 अपनी एनसीईआरटी का याद हो तो, तो इसने सीधा सीधा आपको लिखा है यहाँ पे कि आपका क्या होगा कि आपकी जो यहाँ पे बेसिकली क्या है, आपकी जो हाइपोऑस्मोलैरिटी है, जो आपका Henle's loop, vasa recta as well as counter current mechanism बना रहा है, इसकी वजह से किसका प्रोडक्शन होता है? हाइपरटोनिक यूरिन या फिर कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन का प्रोडक्शन होता है, राइट। तो यस, ए क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा और ए वालों के सबके प्लस फोर मार्क्स, ठीक है। तो पेज नंबर 296 को याद रखना, काउंटर करंट मैकेनिज्म से भी क्वेश्चन कई बार रिपीट होते हैं बेटा हमारे पास, ठीक है। चलिए यस ऋषु, क्या होगा आपका? बी करेक्ट आंसर होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चा। अगेन 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो आई थिंक ये अब फोर्थ नंबर का आपका क्वेश्चन होगा। ह्यूमन फिजियोलॉजी से बेटा अब क्वेश्चन अप डाउन होते रहते हैं, कभी किसी चैप्टर से ज्यादा पूछे जाते हैं, कभी किसी चैप्टर से ज्यादा पूछे जाते हैं। तो सारे चैप्टर्स आपको ह्यूमन फिजियो के बहुत अच्छे से तैयार करने हैं अपने, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है बेटा कि use use of artificial kidney during the haemodialysis में रिजल्ट इन, किससे रिलेटेड क्वेश्चन है आपके? हीमोडायलिसिस से रिलेटेड क्वेश्चन है कि अगर आप आर्टिफिशियल किडनी का यूज कर रहे हो तो यहाँ पे क्या होगा? पहला नाइट्रोजनस वेस्ट आपकी body में बनेगा, सेकंड नॉन एलिमिनेशन होगा आपके एक्सेस पोटेशियम आयन का, थर्ड आपने बोला रिड्यूस एब्जॉर्प्शन होगा कैल्शियम का from the gastrointestinal tract, and fourth आपने बोला रिड्यूस्ड आरबीसी प्रोडक्शन। तो विशाल, ईशल, मानसी एंड गीतांजलि आपके लिए बी करेक्ट आंसर है। ओके ओके, तो चलिए एक बार देख लेते हैं कि यस आपका क्या होगा बच्चा, आपका यहाँ पे B will be your correct answer. आपने क्या कहा है यहाँ पे? हीमोडायलिसिस की बात की है। यस दयाराम, बी करेक्ट होगा। प्राची, यस, आपने हीमोडायलिसिस की बात की। हीमोडायलिसिस हम कब यूज करते हैं बेटा? जब हमारी किडनी प्रॉपरली काम नहीं करती है तब हमें किसका रिक्वायरमेंट होता है? हीमोडायलिसिस का होता है, राइट। तो हीमोडायलिसिस में बेसिकली क्या यूज किया जाता है? अगर आप हीमोडायलिसिस की बात करो तो हीमोडायलिसिस में क्या होता है, जो आपका डायलाइजिंग फ्लूइड है उसका जो आपका कंपोजिशन होता है वो बिल्कुल सेम होता है एज your blood plasma, वो पूरा ब्लड प्लाज्मा की तरह आपका सेम होगा, बस वहां पे क्या प्रेजेंट नहीं होता, आपका urea प्रेजेंट नहीं होता है, ताकि हम डिफ्यूजन करके urea को body से बाहर रिमूव कर सके, राइट। तो आपने क्या कहा था कि अगर आप हीमोडायलिसिस कर रहे हो तो आपकी body में नाइट्रोजनस वेस्ट बिल्डअप होंगे, ये तो बेटा हम क्या करेंगे, डायलाइजिंग यूनिट की हेल्प से हम बाहर निकाल देंगे, राइट। सेकेंड हमने बोला non elimination of the excess potassium ion. आपका क्या होता है बेटा, ट्यूबुलर सिक्रीशन में तो आपका पोटेशियम आयन भी निकल रहा है, तो ये भी आपका सही होगा, ठीक है। थर्ड आपने बोला कि reduce absorption of calcium ion from the GIT, तो बिल्कुल सही है कि जीआईटी से क्या होंगे, कैल्शियम आयन आपके रिड्यूस हो जाएंगे, क्योंकि किडनी तो काम कर नहीं रही है, हमें तो डायलाइजिंग यूनिट का रिक्वायरमेंट है। और फोर्थ आपने बोला रिड्यूस आरबीसी प्रोडक्शन, ये भी सही है। आपका जो एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन है, एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन कहाँ से सिक्रेट होता है, आपकी किडनी से सिक्रेट होता है। तो अगर किडनी में प्रॉब्लम आएगा तो एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन भी डिक्रीज हो जाएगा, जिसकी वजह से जो आपका एरिथ्रोपोइसिस है, जो आरबीसी का प्रोडक्शन है, वो भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, राइट। तो यस आपका यहाँ पे क्या होगा, बी आपका करेक्ट आंसर होगा। तो यस यहाँ पे सबके प्लस फोर मार्क्स है क्योंकि सबने आपका बी करेक्ट किया, ठीक है। चलिए ओके, तो 2019 में आपके इस चैप्टर से काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। नाउ अब आते हैं बेटा आपके NEET 2018 के क्वेश्चन में। क्या पूछा गया आपको यहाँ पे? अगेन आपका कैसा क्वेश्चन दिया गया है, match the column type question दिया गया है, राइट। और किससे रिलेटेड दिया गया है? आपकी जो किडनी के अंदर डिफरेंट जो आपकी प्रोसेस हो रही है उससे रिलेटेड दिया गया है, ठीक है। आर्टिफिशियल किडनी, बेटा आर्टिफिशियल किडनी का यूज कब करोगे? जब आपकी किडनी, जो आपकी ओरिजिनल किडनी है, जब वो आपका प्रॉपरली काम नहीं कर पा रही है, तब आप डायलिसिस करते हो, राइट। आपका आर्टिफिशियल किडनी का मीनिंग क्या है कि आप क्या कर रहे हो, डायलिसिस कर रहे हो, राइट। तो वो कब होगा कि जब या तो क्या हो रहा है आपकी body में ज्यादा urea एक्यूमुलेट हो जा रहा है, तब भी आप कर सकते हो। जब यूरेमिया बेसिकली आपका हो रहा है तब भी आप क्या करोगे, आर्टिफिशियल किडनी का यूज करोगे। जब बेसिकली सिंपल से ध्यान रखो, जब किडनी काम नहीं कर रही है तब आपको आर्टिफिशियल किडनी का यूज करना पड़ रहा है। Okay, so for Vishal, Geetanjali, Ishal, आपके लिए सी करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओके, तो चलिए एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं आपका। क्या बोला आपने, पहला आपने टर्म यूज किया है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। तो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन बेटा किसमें होता है? आपके बाउमेंस कैप्सूल एंड ग्लोमेरुलस में होता है। एंड इन दोनों के कॉम्बिनेशन को आप क्या बोलते हो? That is called as the Malpighian corpuscle, right. Okay, for Dayaram, Prachi and Mansi C correct है, ठीक है। तो आपने क्या कहा बेटा, आपका जो बाउमेंस कैप्सूल और ग्लोमेरुलस है दोनों जब कंबाइन होते हैं तब आप उसे क्या बोलते हो, मालपीजियन कॉर्पसल बोलते हो। अच्छा ध्यान रखना, यहाँ पे आपने टर्म यूज किया है मैल्पीजियन कॉर्पसल। अगर आप यहाँ पे टर्म यूज करते हैं मालपीजियन ट्यूब्यूल तो वो रॉन्ग होता, because Malpighian tubule आप सबको पता होगा that is the excretory organ of the arthropod, right. वो किसका excretory ऑर्गन है? आपके इंसेक्ट्स का excretory ऑर्गन है। तो ये छोटे छोटे टर्म्स भी थोड़े से ध्यान रखना, ठीक है। सेकेंड आपने बोला कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन, तो अब ये तो सबको बहुत अच्छे से याद हो गया होगा कि आपका जो यूरिन का कॉन्सेंट्रेशन है उसके साथ कौन रिलेटेड होता है, आपका लूप ऑफ हेनले होता है, राइट। वहां पे कौन रिक्वायर्ड होता है, लूप ऑफ हेनले रिक्वायर्ड होता है। थर्ड आपने बोला ट्रांसपोर्ट ऑफ यूरिन, तो ट्रांसपोर्ट ऑफ यूरिन कौन करता है बेटा, आपका यूरेटर करता है, राइट। किडनी यूरिन प्रोड्यूस करेगी जिसको यूरेटर कैरी करेगा, कहाँ ले जाएगा, यूरिनरी ब्लैडर में ले जाएगा जहां पे स्टोरेज होगा, एंड then वो यूरिनरी ब्लैडर आपका ओपन होगा with the help of the urethra, right. Then fourth आपने बोला स्टोरेज ऑफ यूरिन, तो अभी हमने बोला वो कौन करेगा आपका यहाँ पे यूरिनरी ब्लैडर करेगा, राइट। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आपने करेक्टली मार्क किया था क्या, आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट आपका फोर्थ है। ओके आपने सी मार्क किया है, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ने सी मार्क किया है। सी के अकॉर्डिंग तो क्या है बेटा, सेकंड के लिए आपने बोला है कि आपका फिफ्थ करेक्ट होगा, ऐसे कैसे? सारे स्टूडेंट्स ने यहाँ पे सी मार्क किया है और उसके अकॉर्डिंग क्या है कि कॉन्सेंट्रेशन यूरिन को आप बता रहे हो कि वो किससे रिलेटेड है, that is related to the PCT, that is related to the proximal convoluted tubule. ऐसा क्यों भाई? क्वेश्चन अच्छे से देखा नहीं हमने, जल्दी जल्दी में मार्क किया है, सिली मिस्टेक किया है क्या यहाँ पे? बताइए अपना रीजन, रीजन बताइए, रीजन क्यों रॉन्ग कर दिया? कॉन्सेप्ट तो आई थिंक ये सबको पता था, राइट? ये चीजों का ध्यान रखो बेटा, ये जो आप छोटी-छोटी गलतियां करते हो ना, इसी से क्या होगा नीट में देखो हर एक मार्क आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक एक मार्क्स आपके लिए नीट में बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? तो थोड़ा सा जब क्वेश्चन को सॉल्व करते हो ना तो थोड़ा सा उसमें क्वेश्चन को प्रॉपरली पहले एक बार देख लो, देन उसके बाद टिक करो। यहाँ तो बेटा क्या हो सकता है, यहाँ तो कोई बात नहीं, यहाँ तो आप क्या कर रहे हो बेसिकली सीधे सीधे आप सॉल्व कर रहे हो, है ना। बट नीट में तो आप क्या करते हो, अपनी ओएमआर फिल कर देते हो, और अगर एक बार ओएमआर में रॉन्ग कर दिया तो आपको पता है एग्जामिनर दूसरी ओएमआर आपको नहीं देगा और वहां पे क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, नेगेटिव मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। सॉरी नहीं बोला बच्चा, यहाँ पे सॉरी नहीं बोलना, यहाँ पे हम आपको ये सारी चीजें क्यों करवा रहे हैं, आपका ये जो भी सेशंस हम ले रहे हैं किसके लिए ले रहे हैं, ताकि आपका जो नीट एग्जामिनेशन जो आप इस साल देने वाले हो, जो आप 2024 अपना देने वाले हो, राइट, तो वहां पे आप हर एक चीज का ध्यान रखो कि आपने कहाँ पे क्या गलती कर रहे हो, कहाँ पे क्या मिस्टेक हो रहा है, वो थोड़ा सा ध्यान रखो ताकि मेन एग्जाम में उस चीज को रिपीट ना करो, ठीक है। अच्छा एक चीज याद रखो, यहाँ तो देखो हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाते हैं, अभी देखो आपको कॉन्सेप्ट पता है लेकिन आप ना जल्दी के चक्कर में रॉन्ग कर रहे हो, तो क्वेश्चंस को थोड़ा सा ज्यादा सॉल्व करो अपने लिए, जो भी चैप्टर्स आप यहाँ पे डिस्कस कर रहे हो उसके क्वेश्चंस घर पे ज्यादा लगाओ, ठीक है। चलो तो सॉरी नहीं बोलना, कोई बात नहीं, हो जाती है गलती कभी कभी, बट ध्यान रखो इन सारी गलतियों को, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, B will be your correct answer, ठीक है। और ये सीधा सीधा आपका सारा कहाँ से पूछा गया, आपकी एनसीईआरटी से पूछा गया है कि आपका अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में कौन इन्वॉल्व होगा, आपका यहाँ पे बाउमेंस कैप्सूल एंड ग्लोमेरुलस होगा, एंड आपका जो हेनलेस लूप है वो क्या करवाएगा आपका यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन करवाएगा, ठीक है। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। NEET 2018 का क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है आपका NEET 2018 में इस चैप्टर का, ठीक है। कैसा क्वेश्चन है, अगेन मैच द कॉलम है। देखो अगेन मैच द कॉलम आया है तो इस बार ढंग से देख के करना, ठीक है, इस बार ढंग से देख के एक बार सॉल्व करना, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्वेश्चन किससे रिलेटेड पूछा गया है, ये आपका डिसऑर्डर से पूछा गया है, जो आपके excretory system से रिलेटेड डिसऑर्डर है उससे आपको ये पूछा गया है कि आपका ग्लाइकोसूरिया, गाउट, रेनल कैलकुलाई और ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस। तो इसको आप सही से सॉल्व करो। ओके हाय बेटा, ओके, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए हमारा? ओके, गीतांजलि के लिए, विशाल के लिए यहाँ पे डी करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओके, और मानसी के लिए भी डी करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओके, ईशल के लिए भी यहाँ पे डी करेक्ट आंसर है। तो चलिए एक बार हम भी आपके साथ क्वेश्चन को देखते हैं। आपने क्या बोला है बेटा? सबसे पहला आपने यूज किया है ग्लाइकोसूरिया। तो हमेशा एक चीज याद रखना, जब भी आपका सफिक्स आपका urea आ रहा है, जब भी सफिक्स urea आ रहा है that means कोई चीज आपकी प्रेजेंट है यूरिन में, ठीक है। और अगर आपका सफिक्स एमिया आता है, ठीक है, अगर आपका यहाँ पे सफिक्स है urea तो that means वो क्या है, यूरिन में प्रेजेंट है। और अगर आपका सफिक्स है एमिया तो that means वो किसमें प्रेजेंट है, आपके ब्लड में प्रेजेंट है। ये चीज हमेशा याद रखना, ठीक है। तो आपने यहाँ पे एक टर्म क्या दिया है, ग्लाइकोसूरिया, that means आपके ब्लड में, आपके यूरिन में क्या प्रेजेंट होगा, ग्लूकोज प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा आपका, presence of glucose in the urine. Second आपने बोला गाउट। गाउट किसको बोलते हो आप, that is the arthritis, है ना। गाउट किसके लिए यूज करते हो आप, अर्थराइटिस के लिए यूज करते हो, ठीक है। हाय मीर, आपने गाउट किसके लिए किया बेटा, आपका अर्थराइटिस के लिए किया। और अर्थराइटिस सबको पता होगा कि यहाँ पे क्या होता है कि जो जॉइंट्स होते हैं वहां पे यूरिक एसिड का एक्यूमुलेशन होता है अर्थराइटिस में, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Then आपने बोला रेनल कैलकुलाई। रेनल कैलकुलाई का मतलब क्या है, किडनी स्टोन, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा आपका, मास ऑफ क्रिस्टलाइज सॉल्ट्स होगा विद इन द किडनी। और फोर्थ आपने बोला यहाँ पे ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस, that means यहाँ पे क्या होगी, इन्फ्लेमेशन होगी किसमें, आपके ग्लोमेरुलस में, ठीक है। तो यहाँ पे एक और सफिक्स याद रखना बेटा कि अगर आपका सफिक्स यूज होता है आइटिस, अगर आपका लास्ट में क्या यूज हो रहा है, आइटिस आ रहा है, that means उसका मतलब क्या होता है, इन्फ्लामेशन। इसका मीनिंग क्या होगा आपका, इन्फ्लामेशन होगा। जैसे आपने पढ़ा होगा, जैसे यहाँ पे आया ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, मतलब आपके ग्लोमेरुलस में क्या हो रहा है, इन्फ्लामेशन हो रहा है। ब्रोंकाइटिस पढ़ा होगा, आपके ब्रोंकाई में इन्फ्लामेशन हो रहा है, राइट। जब भी आइटिस सफिक्स आता है तो that means वो किसको डिनोट कर रहा है, इन्फ्लामेशन को कर रहा है। अगर आपने ये सफिक्स याद रख लिए तो कभी किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं आएगी आगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आप सबने यहाँ पे क्या करेक्ट आंसर बोला है, डी करेक्ट आंसर बोला है सबने यहाँ पे। तो यस, आपका यहाँ पे क्या होगा, D will be your correct answer, ठीक है। और ये आपकी एनसीईआरटी में सारी डिजीज गिवन है in the page number 299, right. आपका यहाँ पे आ, क्या क्या गिवन है, रेनल कैलकुलाई गिवन है, that is the kidney stone, जहां पे क्या हो रहा है, आपके क्रिस्टलाइज सॉल्ट्स आपके किडनी में एक्यूमुलेट हो रहे हैं। एंड आपने क्या बोला, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस बोला, जहाँ पे आपका क्या हो रहा है, ग्लोमेरुलाई में आपका इन्फ्लामेशन हो रहा है, ठीक है। तो यस, यहाँ पे प्लस फोर मार्क्स है, यहाँ हमने क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के सॉल्व किया था, ठीक है। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 2018 पे आपके थ्री क्वेश्चन पूछे गए थे इस चैप्टर से। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 2017 का आपका क्वेश्चन है, क्या पूछा गया है बेटा आपको यहाँ पे कि which of the following statement is correct. आपको क्या बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। फर्स्ट आपने बोला ascending limb of loop of Henle is impermeable to water. Second आपने बोला कि descending limb of loop of Henle is impermeable to water. Third आपने बोला ascending limb of loop of Henle is permeable to water. And fourth आपने बोला descending limb of loop of Henle is permeable to electrolytes. तो बेटा यहाँ पे क्या है, देखो एग्जामिनर ने आपके साथ क्या किया, एक सिंपल से कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछा और उसने हर तरीके के ऑप्शंस आपको दे दिए, राइट। आपको हर तरीके के क्वेश्चंस यहाँ पे मिल गए, ठीक है। Sometimes urine turns yellow colour. बेटा जनरली अगर आप बात करो तो यूरिन का कलर कैसा होता है, पेल येलो कलर का होता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, यूरिन का कलर कैसा हो जाता है, डार्क येलो हो जाता है। तो यूरिन के कलर के लिए बेसिकली जो आपका रिस्पॉन्सिबल होता है that is the bile pigment. वहां पे कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, आपका बाइल पिगमेंट। कौन सा बाइल पिगमेंट आपका रिस्पॉन्सिबल होता है, यूरोक्रोम, राइट। आप इसको यूरोक्रोम बोल सकते हो या फिर यूरोबिलिन बोल सकते हो। तो बेसिकली ये क्या हो जाता है, आपकी बॉडी में ज्यादा एक्सक्रीट आउट होता है, जिसकी वजह से जो यूरिन का कलर है वो कैसा हो जाता है आपका, डार्क येलो हो जाता है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे विशाल के लिए, मानसी के लिए ए करेक्ट आंसर है, गीतांजलि के लिए यहाँ पे बी करेक्ट आंसर है, ठीक है। और किसी का कोई और आंसर? सम्राट के लिए भी बी करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओके चलिए, तो यहाँ पे बच्चा आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? अगर आप अपने करेक्ट आंसर की बात करो तो आपने क्या कहा है यहाँ पे, बी करेक्ट आंसर बोला है कुछ स्टूडेंट्स ने और कुछ ने ए बोला है। तो चलिए एक बार दोनों को देख लेते हैं। बेटा अगर आप लूप ऑफ हेनले की बात करो तो लूप ऑफ हेनले में आपके दो लिम्स प्रेजेंट होते हैं, राइट। कौन कौन से दो लिम्स प्रेजेंट होते हैं? पहला आता है डिसेंडिंग लिम्ब जो पीसीटी से आ रहा है, और फिर उसके बाद क्या आता है आपका असेंडिंग लिम्ब आता है, राइट। लूप ऑफ हेनले इसी तरीके का प्रेजेंट होता है आपका। तो आपका जो यहाँ पे डिसेंडिंग लिम्ब है ये किसके लिए परमिएबल होता है बेटा आपका यहाँ पे, that is permeable to water. ये आपका वाटर के लिए परमिएबल होगा, बट इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए ये इम्परमिएबल होगा। और अगर आप अपने असेंडिंग लिम्ब की बात करो तो वो क्या होगा बेटा आपका यहाँ पे, that is permeable to the electrolyte. वो आपके NaCl के लिए क्या होगा, परमिएबल होगा, बट वो आपका वाटर के लिए क्या होगा, इम्परमिएबल होगा।
तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? आपने बोला असेंडिंग लिम्ब क्या है, that is impermeable to water, बिल्कुल सही है। सेकेंड आपने बोला descending limb of loop of Henle impermeable to water, तो ये तो बेटा रॉन्ग हो गया ना आपका यहाँ पे। थर्ड आपने बोला असेंडिंग लिम्ब क्या है आपका, वाटर के लिए परमिएबल है, ये भी रॉन्ग हो गया। एंड फोर्थ आपने यहाँ पे बोला कि जो डिसेंडिंग लिम्ब है वो परमिएबल है इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए, ये भी क्या है, रॉन्ग है। तो आपका क्या होगा, फर्स्ट आपका करेक्ट स्टेटमेंट होगा। तो देखो क्वेश्चन बहुत इजी था ना, एग्जामिनर ने आपकी एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन से आपको क्वेश्चन पूछा है। अगर आप अपनी एनसीईआरटी में पेज नंबर 294 को देखो तो यहाँ पे आपको सीधा सीधा लिखा है बेटा कि descending limb of loop of Henle permeable to water but almost impermeable to electrolyte. And इसके अलावा आपने क्या बोला कि जो आपकी असेंडिंग लिम्ब होगी वो क्या होगी आपकी वाटर के लिए क्या होगी, इम्परमिएबल होगी, राइट। वो क्या होगी आपकी वाटर के लिए इम्परमिएबल होगी। तो देखो डायरेक्ट लाइन से क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। एग्जामिनर ऐसे ही करता है कभी कभी, इजी क्वेश्चन पूछ देगा बट उसकी लैंग्वेज को थोड़ा सा घुमा देगा, ठीक है। ओके, तो चलिए ए जिन्होंने मार्क किया उनके plus four marks. Now next question पे आते हैं। NEET 2017 में क्वेश्चन पूछा गया है। सेकंड क्वेश्चन है आपका NEET 2017 का, a decrease in the blood pressure और volume will not cause the release of. आपने क्या कहा कि अगर आपका जो ब्लड प्रेशर या ब्लड वॉल्यूम है अगर वो आपका डिक्रीज हो जाता है तो इसमें से किसका रिलीज नहीं होगा? वहां आपका रेनिन का रिलीज नहीं होगा, या फिर एएनएफ नहीं होगा, या एल्डोस्टेरॉन नहीं होगा, या फिर एडीएच नहीं होगा। यहाँ पे क्या करेक्ट होना चाहिए? देखो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया हार्मोनल रेगुलेशन से, और हार्मोनल रेगुलेशन से अगर आप एनालाइज करो तो आपको कितने सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं ना, कितनी बार आपके क्वेश्चंस रिपीट हुए इस टॉपिक से, ठीक है। तो फॉर विशाल दयाराम बी करेक्ट है, सम्राट के लिए सी करेक्ट है, ठीक है। ईशल के लिए बी करेक्ट है, गीतांजलि के लिए सी करेक्ट है, ठीक है। ओके, मानसी के लिए भी बी करेक्ट है। चलिए तो एक बार अपना आंसर देखते हैं पहले, फिर इसको एनसीईआरटी में अपन देखेंगे। तो आपके करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? ए एन एफ आपका करेक्ट आंसर होगा। आपने क्या कहा है? ब्लड प्रेशर डिक्रीज हुआ है, ब्लड वॉल्यूम डिक्रीज हुआ है, तो यहाँ पे क्या होगा? आपने पढ़ा है ना बेटा, आपका पेज नंबर 297 में आपने पढ़ा है कि ए एन एफ क्या करता है। ए एन एफ का काम क्या है कि ये आपका वैसोडाइलेशन करेगा, और वैसोडाइलेशन करके ये क्या कर देता है, आपके ब्लड प्रेशर को डिक्रीज कर देता है। क्वेश्चन में क्या दिया था कि ऑलरेडी आपका ब्लड प्रेशर डिक्रीज है, तो यहाँ पे कौन सा रिलीज नहीं होगा? तो ऑब्वियस सी चीज है बेटा, यहाँ पे क्या रिलीज नहीं होगा, एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर यहाँ पे रिलीज नहीं होगा क्योंकि ये भी क्या कर रहा है, ब्लड प्रेशर को और डिक्रीज कर रहा है, तो ये तो हमारी बॉडी को हार्म कर देगा, राइट। यहाँ पे बेटा क्या रिलीज होगा, रेनिन होगा, एल्डोस्टेरॉन होगा और एडीएच होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये तीनों के तीनों क्या करते हैं, वाटर रीएब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करते हैं, राइट। तीनों का काम क्या है कि तीनों क्या करेंगे, आपके वाटर रीएब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करेंगे, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, B will be your correct answer. तो यस, बी वालों के प्लस फोर मार्क्स, ठीक है। चलिए now next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बेटा NEET 2016 में पूछा गया था। क्या क्वेश्चन पूछा गया है? The part of nephron involved in the active reabsorption of sodium is. क्या पूछा गया है बेटा कि आपका नेफ्रॉन का कौन सा ऐसा पार्ट है जहां पे आपके सोडियम का एक्टिव रीएब्जॉर्प्शन होगा। क्या कहा है? एक्टिव रीएब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है। तो आपका क्या होगा बेटा, आपका फर्स्ट आपने बोला डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, सेकेंड आपने बोला प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, थर्ड आपने बोला बाउमेन्स कैप्सूल एंड फोर्थ आपने बोला descending limb of loop of Henle. तो यहाँ पे क्या आंसर करेक्ट होना चाहिए, कौन सा पार्ट आपके, अ, सोडियम का एक्टिव रीअब्जॉर्प्शन करवाएगा? ओके, विशाल के लिए गीतांजलि, मानसी, ईशल, दयाराम, ओके आप सबके लिए बी करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओके, सम्राट के लिए डी करेक्ट आंसर है, ओके ओके चलिए एक बार हम क्वेश्चन अपना देख लेते हैं बेटा। तो आपका क्या होगा बेटा, yes B will be your correct answer, PCT आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। ओके चलो कैसे करेक्ट होगा अपनी एनसीईआरटी में देखते हैं, पेज नंबर 294 में। यहाँ पे बच्चा आपका मेंशन किया हुआ है कि जो आपका पीसीटी है, राइट, पीसीटी में क्या होता है बेटा आपका यहाँ पे क्या इन्वॉल्व करता है, आपका जो पीसीटी है यहाँ पे क्या होगा, एक तो 70 टू 80% आपके इलेक्ट्रोलाइट्स और वाटर का क्या होगा, रीएब्जॉर्प्शन होगा, राइट। पीसीटी में क्या होगा आपके 70 टू 80% आपका वाटर भी रीएब्जॉर्ब हो जाता है एज वेल एज आपका इलेक्ट्रोलाइट्स भी रीएब्जॉर्ब हो जाता है, है ना। इसके अलावा ये क्या करता है आपका आयनिक एंड, अ, बैलेंस करके मेंटेन करके रखता है, पीएच एंड आयनिक बैलेंस को मेंटेन करता है। तो अगर आप एक्टिव रीएब्जॉर्प्शन की बात करो तो एक्टिव रीएब्जॉर्प्शन कहाँ होगा बच्चा आपका, पी, आपके कौन से पार्ट में होगा, पीसीटी में होगा, क्योंकि 70 टू 80% तो आपका केवल कहाँ आपका रीएब्जॉर्ब हो रहा है, आपके पीसीटी वाले पार्ट में रीएब्जॉर्ब हो रहा है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्या होगा बेटा, B will be your correct answer. आपका यहाँ पे क्या होगा, B will be your correct answer. D तो बेटा आपका हो ही नहीं सकता था। अगर यहाँ पे आप ascending limb of loop of Henle होते लिखते तो तब भी आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते थे, बट डिसेंडिंग लिम्ब में तो बेटा आपका इम्परमेबल इलेक्ट्रोलाइट के लिए, तो ये तो आपका करेक्ट आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आपने क्या पूछा है, NEET 2015 का आपका क्वेश्चन है। क्या पूछा गया है बेटा आपको यहाँ पे? Human urine is usually acidic because, आपको क्या बोला गया है कि जो ह्यूमन यूरिन है वो कैसी होगी आपकी, एसिडिक होगी। क्यों होगी? पहला आपने बोला sodium transporter exchanges one hydrogen ion for each sodium in peritubular capillary. Second आपने बोला excreted plasma protein are acidic. Third आपने बोला potassium and sodium exchange generate acidity. And fourth आपने कहा hydrogen ions are actively secreted into the filtrate. तो यहाँ पे क्या आंसर करेक्ट होना चाहिए? ओके, फॉर दयाराम, विशाल, मानसी, गीतांजलि, ईशल, आप सबके लिए डी करेक्ट आंसर है। ओके, सम्राट के लिए भी डी करेक्ट आंसर है। तो चलिए पहले एक बार आंसर देख लेते हैं। तो आपका यस यहाँ पे क्या होगा बेटा, डी करेक्ट आंसर होगा। जो हमारी ह्यूमन यूरिन है वो कैसी होती है बेटा आपकी, एसिडिक होती है। कैसे एसिडिक होती है? आपका पेज नंबर 294 क्या लिखा हुआ है बेटा आपका यहाँ पे, आपको क्या लिखा है कि आपका जब यूरिन फॉर्मेशन होता है तो इस टाइम पे क्या होगा, जो आपकी ट्यूबुलर सेल्स है वो किसको सिक्रेट करती है, they will secrete your substance like your hydrogen ion, potassium ion and ammonia into the filtrate, right. वो किसका सिक्रेशन करेंगे आपके H प्लस आयन का, अमोनियम आयन का, एज वेल एज आपके पोटेशियम आयन का। तो H प्लस आयन आपको पता है कि अगर H प्लस आयन आपका ज्यादा होगा तो दैट मीन्स वहां पे क्या होगा, आपका पीएच डिक्रीज होगा। और अगर पीएच डिक्रीज करता है तो हम सबको पता है कि कैसी आपकी वहां पे होगी, एसिडिटी आपकी कॉज होगी। वहां पे कैसा एनवायरनमेंट होगा, एसिडिक एनवायरनमेंट होगा, राइट। तो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, yes D will be a correct answer. तो यहाँ पे तो बेटा सबके प्लस फोर मार्क्स है, ठीक है। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आपका 2014 में क्वेश्चन पूछा गया था। क्या पूछा गया था आपको यहाँ पे, Which of the following causes an increase in sodium reabsorption in the distal convoluted tubule? आपने क्या बोला है बेटा आपका यहाँ पे कि आपका जो सोडियम आयन है इसका रीअब्जॉर्प्शन आपके डीसीटी में कैसे होगा। फर्स्ट आपने बोला increase in aldosterone level, second आपने बोला increase in anti diuretic, uh, hormone, third आपने बोला decrease in aldosterone level and fourth आपने बोला decrease in anti diuretic level. तो बेटा देखो अगेन क्वेश्चन किससे आया है, हार्मोन रेगुलेशन से आया है। तो जिसने अभी तक हार्मोन रेगुलेशन वाला पार्ट अच्छे से नहीं पढ़ा है, हार्मोन रेगुलेशन वाला पार्ट बहुत अच्छे से रीड आउट कर लेना, बिकॉज कई बार इसी से क्वेश्चन पूछे। आपका रेनिन है, एडीएच है, एल्डोस्टेरॉन है, इससे आपके कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो फॉर दयाराम, विशाल, गीतांजलि, मानसी, ईशल, ओके, आप सबके लिए ए करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चा अगर हम अपने करेक्ट आंसर की बात कर रहे हैं तो यस आपका क्या होगा यहाँ पे, A will be your correct answer, right. कि आपका जो सोडियम आयन है उसके रीअब्जॉर्प्शन के लिए कौन आपका यहाँ पे होगा बेटा, आपका कौन इंपॉर्टेंट होगा, एल्डोस्टेरोन लेवल इंपॉर्टेंट होगा। कैसे? अगेन बेटा अपनी एनसीईआरटी को देखो, इन द पेज नंबर 297। अब तो I think सबको कुछ पेज तो याद हो गए होंगे, राइट। पेज नंबर 297 अगर आप ओपन करके देखोगे तो क्या लिखा है बेटा कि aldosterone causes reabsorption of sodium ion and water from the distal part of the tubule. Mention किया है कि जो आपका एल्डोस्टेरोन है वो आपके वाटर का as well as sodium ion का रीएब्जॉर्प्शन करवाएगा from the distal part of your tubule और you can say from your DCT part, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, yes A will be your correct answer. Sodium ion reabsorption किससे रिलेटेड है आपके एल्डोस्टेरोन से। एल्डोस्टेरोन हार्मोन कहाँ से रिलीज होगा आपके एड्रिनल कॉर्टेक्स से होगा, ठीक है। यस यस मोहम्मद, तो यहाँ पे क्या होगा आपका, A will be your correct answer. तो ए वालों के सबके प्लस फोर मार्क्स, ठीक है। एडीएच हार्मोन की अगर आप बात करो बेटा, बी में आपने एडीएच हार्मोन लिखा है, so that is related to the water reabsorption. वो किससे रिलेटेड है, केवल वाटर रीएब्जॉर्प्शन से है। चलिए now next question पे आते हैं। आपका यहाँ पे NEET 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। आपको यहाँ पे बेटा क्या दिया है, आपकी किडनी का डायग्राम दिया है, आपके excretory system का डायग्राम दिया है और आपको क्या बताना है यहाँ पे आपका पार्ट और उसका, अ, करेक्ट, करेक्ट कैरेक्टरिस्टिक बताना है। तो यहाँ पे क्या करेक्ट होना चाहिए हमारा, एक बार अच्छे से डायग्राम देखो then solve करो, जल्दी के चक्कर में रॉन्ग मत करना। ओके, विशाल के लिए ए करेक्ट है, मानसी के लिए ए करेक्ट है, ईशल के लिए ए करेक्ट है, मोहम्मद के लिए ए करेक्ट है। ओके, और किसी का कोई और आंसर आना है? ओके, दयाराम के लिए सी करेक्ट है। ओके, एंड गीतांजलि के लिए भी सी करेक्ट है। चलिए तो अपने करेक्ट आंसर की बात करते हैं बेटा। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, A will be your correct answer. अगर आप अपनी इस डायग्राम को देखो तो ए क्या है बेटा आपका यहाँ पे, that is the adrenal gland है ना, जो क्या रिलीज करती है, कैटेकोलामाइंस। कैटेकोलामाइंस का मतलब क्या है, आप यहाँ पे किसकी बात कर रहे हो, you are talking about your emergency hormones, ठीक है। आप यहाँ पे किसकी बात कर रहे हो, अपने इमरजेंसी हार्मोन्स की बात कर रहे हो।
तो ये क्या करते हैं, ग्लाइकोजन का ब्रेक करते हैं ग्लूकोज में, क्योंकि जब इमरजेंसी कंडीशन होती है, जब स्ट्रेस कंडीशन होती है, तो उस टाइम पे क्या चाहिए होता है आपको, ज्यादा एनर्जी चाहिए होती है। उस टाइम पे आपका हार्ट रेट, बीपी सब क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, राइट। तो ए आपका करेक्ट होगा। सेकेंड आपने बोला कि बी आपको किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, पेल्विस को, जो क्या करेगा आपका यहाँ पे डायरेक्टली कनेक्ट होगा to the loop of Henle. ऐसा तो नहीं है, लूप ऑफ हेनले से तो पेल्विस कभी भी डायरेक्टली कनेक्ट होता ही नहीं है। आपका जो पेल्विस है वो तो किससे कनेक्टेड होता है, आपकी कलेक्टिंग डक्ट से होता है, राइट। तो ये आपका रॉन्ग हो गया। थर्ड आपने बोला कि आपका सी क्या है, यहाँ पे मैड्यूला है, जिसमें आपका क्या है, ये आपका इनर जोन ऑफ किडनी है and it will contain the complete nephron. तो बेटा एक चीज याद रखना, कंप्लीट नेफ्रॉन कभी भी मेड्यूला में नहीं प्रेजेंट होगा। मेड्यूला में तो केवल कौन सा पार्ट प्रेजेंट होता है, लूप ऑफ हेनले होता है। अगर आप अपने पीसीटी की बात करो, बाउमेंस कैप्सूल की बात करो, ग्लोमेरुलस की बात करो, डीसीटी की बात करो, ये सारे कहाँ प्रेजेंट होते हैं, आपके कॉर्टेक्स पार्ट में प्रेजेंट होते हैं, राइट। ये सारे पार्ट्स कहाँ है, आपके कॉर्टेक्स में है। मेड्यूला में तो आपका क्या प्रेजेंट होगा, लूप ऑफ हेनले आपका एक्सटेंड डाउन होगा, ठीक है, तो वो भी रॉन्ग हो गया। एंड फोर्थ आपने यहाँ पे बोला कि डी क्या है आपका cortex, outer part of kidney and do not contain any part of nephron. तो ये भी अभी गलत ही है। अभी हमने बोला कि आपके कॉर्टेक्स में क्या होंगे, पीसीटी, डीसीटी और क्या प्रेजेंट होंगे आपके वहां पे, ग्लोमेरुलस एंड बाउमेंस कैप्सूल होंगे, राइट। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, yes A will be your correct answer, ठीक है। तो बेटा हमने आज आपके साथ बेसिकली आपके जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स थे NEET 2023 से लेके NEET 2013 तक, हमने सारे क्वेश्चंस आपके साथ सॉल्व किए, हमने सारे क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट आपके साथ सॉल्व किया। आपने बेटा इस पूरे डिस्कशन में एक चीज काफी ज्यादा रियलाइज करी होगी, कुछ टॉपिक्स आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। कौन कौन से टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट थे, किस किस टॉपिक से आपके पास कई बार क्वेश्चन आए, जैसे आपका काउंटर करंट मैकेनिज्म है जो हाइपरटोनिक यूरिन बना रहा है। इसके अलावा आपका जो हार्मोन का रेगुलेशन है, जैसे आपका रेनिन है, इसके अलावा आपका एडीएच है, एल्डोस्टेरोन है, इससे आपका कई बार क्वेश्चन पूछा गया, राइट। इसके अलावा जो आपका स्टार्टिंग वाला जो पॉइंट था जहां पे आपके excretory organs थे, वहां से excretory product and excretory organ, वहां से आपके पास क्वेश्चन उठ के आए थे। नेफ्रॉन के जो आपके पार्ट्स हैं जहां पे रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है, PCT, DCT, loop of Henle, वहां से आपके पास कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपको बेटा कुछ टॉपिक पे तो बहुत ज्यादा फोकस करना है। और यस, इस चैप्टर को जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है that is the hormone controlling your kidney, right. सबसे इंपॉर्टेंट तो क्या है कि जो आपके हार्मोन्स किडनी के फंक्शंस को कंट्रोल कर रहे हैं, वो सारे फंक्शंस आपको याद रखने कि कौन सा हार्मोन कब काम करेगा, ठीक है। तो बस उसको ध्यान रखो कि एडीएच अगर वाटर रीएब्जॉर्प्शन इंक्रीज कर रहा है तो वो कब काम करेगा, जब आपका body fluid volume decrease होगा या ब्लड प्रेशर डिक्रीज होगा, तब एडीएच काम करेगा। और एएनएफ कब काम करेगा, इसके जस्ट अपोजिट काम करेगा, जब आपका ब्लड प्रेशर और body fluid volume बढ़ा हुआ है तब आपका क्या काम करेगा, एएनएफ काम करेगा।
तो ऐसे करके चीजों को कोरिलेट करके अपने पास याद रखो, ठीक है। तो आज हमने बेटा आपके साथ बेसिकली कॉन्सेप्ट भी समझे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी सॉल्व किए, एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आपके साथ डिस्कस किए, ठीक है। कल के सेशन में, कल 11 बजे आपका वापस क्लास है हमारे साथ। जो आपका कल का सेशन होगा बेटा, कल के सेशन में हम बेसिकली क्या करेंगे आपके साथ, जो आपके excretory system है इससे रिलेटेड आपके साथ प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। वहां पे हम basically AR type, statement wise type और ऑब्जेक्टिव टाइप, जो भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैटेगरी है वो आपके साथ कल के सेशन में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज इसको एक बार वापस से रिवाइज कर लेना पूरे चैप्टर को, और कल फिर हम इससे रिलेटेड और क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, ओके। चलिए, तो कल 11 बजे मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए thank you so much, okay.